हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल पर। और आज की इस video में हम बात करने वाले percentage error के सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए, तीन क्वेश्चन हमने ले रखा है। सबसे पहले, एक गोले की त्रिज्या में दो परसेंट की त्रुटि हो तो उसके आयतन तथा पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी। पहले तो इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से हमको समझना है। यहाँ क्या कहा, गोले की त्रिज्या को मेजर किया गया होगा। कभी भी यहाँ पे क्या किया गया होगा, गोले के रेडियस को, एक स्फेयर है उस स्फेयर के रेडियस को क्या किया गया होगा, मेजर किया गया होगा। अगर इसकी रेडियस are है तो इस रेडियस को मेजर करने में कितने परसेंट percentage error आया, टू परसेंट की त्रुटि आ जाती है। तो ये पूछा जा रहा है कि उसके वॉल्यूम में टोटल कितना परसेंट के एरर आएगी या फिर उसके टोटल सरफेस एरिया में कितनी की percentage error आएगी। तो इस सभी तरीके के क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए, एक फॉर्मूला होना चाहिए, तभी हम क्या कर सकते हैं, इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं फॉर्मूला क्या है। सबसे पहले किसकी बात करें हम, वॉल्यूम की बात करें या फिर पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करें। बिल्कुल हमारे पास सबसे पहले क्या है, आयतन है। तो हम किसकी बात करेंगे, आयतन की ही बात करेंगे। अगर स्फीयर का वॉल्यूम क्या हो, v हो यहाँ पर, तो v is equal to हम लिख सकते हैं four upon three pi r cube. ये होता है फॉर्मूला आपका क्या, किस चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए, किसी भी स्फीयर के वॉल्यूम को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला, अगर रेडियस क्या हो, स्मॉल are हो तो। ठीक है। अब इस इक्वेशन को या इस फॉर्मूले को आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको याद रखना, आप क्या करना चाहते हो, percentage error के लिए फॉर्मूला बनाना चाहते हो। अभी हमारे पास percentage error का कोई फार्मूला नहीं है। हम इस इस फार्मूले से percentage error का फार्मूला जब बनाना चाहेंगे तो सबसे पहले क्या करते हैं, उस फार्मूले को राइट कर लेते हैं जिस फार्मूले से हमको क्या करना है, percentage error यहाँ पे कैलकुलेट करें। जैसे आयतन का हमको टोटल चाहिए तो आयतन के लिए सबसे पहले हमने क्या कर लिया, फार्मूले को राइट कर लिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पर बोथ साइड लॉग ऑपरेट करेंगे, यानी लॉग लेने पर। चलिए लॉग लेने पर अगर हमने लिख दिया यहाँ पर, अगर हम लॉग इस्तेमाल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, लॉग v हो जाएगा इज इक्वल टू यहाँ पे आर एच एस में log four upon three pi r cube हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे हमारे पास क्या होना चाहिए, लॉग के वो फॉर्मूले ही लर्न होने चाहिए जो यहाँ पे हमको यूज करने हैं। तो चलिए हमसे सबसे पहले क्या करते हैं, लॉग के फॉर्मूलों को ही राइट कर दें। ये हो जाएगा लॉग एम पे पावर एन के फॉर्म में अगर कोई वैल्यू है उसको हम लिख सकते हैं एन लॉग एम के फॉर्म में। यानी अगर कोई लॉग की वैल्यू पावर एन के फॉर्म में है तो ये जो पावर होता है वो मल्टीप्लाई में आ जाता है। देखिए यहाँ पर सेकेंड फार्मूला अगर हम लिखना चाहें तो लॉग एम इंटू एन के फॉर्म में अगर कोई डेटा है तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, log m plus log n के फॉर्म में। कहने का मीन्स अगर लॉग वैल्यू क्या है, मल्टीप्लाई के फॉर्म में है तो इसको आप ऐड के फॉर्म में लिख सकते हो, एडिशन के फॉर्म में लिख सकते हो।
ऐसे ही कोई formula log m by n के फॉर्म में हो तो इसको आप क्या लिख सकते हो, log m minus log n के फॉर्म में। तो ये आपकी ये तीन बेसिक फार्मूले हैं, इन्हीं तीन बेसिक फार्मूले से ही आपके क्या होने हैं, परसेंटेज एरर वाले फार्मूले बन जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर ये फोर अपान थ्री पाई और आर क्यूब ऐसे तीन वैल्यूज हैं जो मल्टीप्लाई के फॉर्म में हैं। अगर कोई वैल्यू मल्टीप्लाई के फॉर्म में होता तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, प्लस के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो चलिए लिख देते हैं, क्या हो जाएगा, log four upon three plus log pi हो जाएगा प्लस लॉग आर पे पावर क्या हो गया, ये थ्री हो गया। अब इन सबको आपको ऐसे ही राइट करना है तो लिख देते हैं four upon three plus log pi हो जाता है प्लस, ये देखिएगा पावर एन के फॉर्म वाला ये फार्मूला यहाँ पे एप्लीकेबल है, पावर थ्री है तो इसको हम मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं, तो थ्री लॉग आर लिख सकते हैं। किसके इक्वल था ये, लॉग we के इक्वल था। अब हम लॉग के फॉर्मूले को यूज करके इसको क्या कर दिए, जितना भी सिंप्लीफाई करना था कर चुके हैं। अब क्या करते हैं, इसका आंशिक अवकलन करते हैं। यहाँ पे ये आपको याद रखना पड़ेगा, ऐसे स्टूडेंट जो बायो से हैं उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये मैथ वाले स्टूडेंट्स को तो ये पढ़ना कंपलसरी, जब डिफ्रेंसिएशन यानी अवकलन करना सीखेंगे तो उनको ये सारी चीज़ें वहाँ पे बताई जाती हैं। आंशिक, आंशिक अवकलन करने पर, ठीक है, तो क्या करना है यहाँ पे, सबसे पहले लॉग फार्मूले को हमने यूज कर लिया, फिर इसके बाद क्या कर रहे हैं, आंशिक अवकलन कर रहे हैं। याद रखना हमको जो जिसके लिए लॉग वैल्यू लगा है, ये v के लिए लगा है तो आप डेल्टा वर्ड यूज करेंगे, डेल्टा v अपान क्या चीज़ v लिख दीजिएगा आप इस तरीके से। फिर इज इक्वल टू, आपको ये भी याद रखना है, अगर लॉग वैल्यू किसी कांस्टेंट के साथ लगा हुआ, कांस्टेंट मतलब आप समझ सकते होंगे वो कोई नंबर हो, जैसे फोर अपान थ्री, पाई भी अपने आप में क्या है, एक नंबर वैल्यू। अगर लॉग वैल्यू किसी कांस्टेंट के साथ अप्लीके लगा हुआ है तो इसको हम सीधे सीधे इसके प्लेस पे क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। ध्यान रखिएगा, जब भी आप अवकलन करते हैं या फिर आंशिक अवकलन करते हैं, पार्शियल डिफरेंशिएशन करते हैं, तो कांस्टेंट वैल्यू का आंशिक अवकलन क्या होता है, जीरो होता है। आपको ये रिमेंबर कर लेना है हमेशा के लिए। अगर कोई कांस्टेंट उस वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाई के फॉर्म में तो ये नहीं जीरो होगा, ध्यान रखिएगा। ये थ्री आपको क्या होने वाला है, मिलने वाला है, तो थ्री यहाँ लिखिएगा डेल्टा आर अपान क्या चीज आर, इस तरीके से आप राइट कर दोगे, ठीक है। तो आंशिक अवकलन करने पर क्या हुआ, v था तो डेल्टा v अपान v हो गया, ये टर्म और ये टर्म कांस्टेंट था अलग अलग, इसलिए इन दोनों के प्लेस पे आप जीरो लिखेंगे। फिर क्या होता है, थ्री यहाँ पे कांस्टेंट है तो ये बगल में ही ऐसे रहेगा, क्योंकि थ्री अकेला अगर रहता तो जीरो हो जाता, ये अकेले नहीं है, किसी वेरिएबल के साथ है, इसलिए यहाँ पे ये बगल में पड़ा हुआ है। तो डिफ्रेंसिएशन आप जब करेंगे आर का, लॉग आर का, तो ये वन बाई are करके और डेल्टा वर्ड आपका उसी में यूज हो जाता है।
तो आंशिक अवकलन करने के लिए आपके पास यही एक काम है, जो भी वेरिएबल होगा उसके लिए आप डेल्टा के साथ उसको लिखिएगा ऊपर और उसी को फिर नीचे लिख दीजिए। जैसे v था तो डेल्टा v अपान v हमने लिख दिया। अब इसी को सिंप्लीफाई और भी कर देते हैं तो डेल्टा v अपान क्या हो गया v और is equal to three delta R by क्या हो जाएगा आर हो जाएगा। अब क्या करना है, इसको प्रतिशत त्रुटि में चेंज करने के लिए हमको हंड्रेड से बोथ साइड मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो लिख दीजिए डेल्टा वी अपान क्या हो गया v into hundred is equal to यहाँ three times of delta R by क्या हो जाएगा आर इंटू हंड्रेड। इस तरीके से आपका ये क्या हो जाएगा फॉर्मूला बन के तैयार हो जाएगा। अब हमारे पास जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे वैल्यू भी है। कहा है ना एक गोले की त्रिज्या में दो परसेंट की त्रुटि होती है। त्रिज्या में अगर दो प्रतिशत की त्रुटि हो गई इसका मतलब क्या है, वो वो delta R upon R into क्या हंड्रेड हो गया इज इक्वल टू टू परसेंट आपको दे दिया गया। डेल्टा आर असल में क्या होता है आप ये समझ सकते हैं, ये कहीं ना कहीं इससे पहले जब निकाला गया था वैल्यू माध्य निरपेक्ष त्रुटि, तो वही ये डेल्टा आर है और अपान में आर क्या है उसका वास्तविक मान है। तो आपका माध्य निरपेक्ष त्रुटि बटे वास्तविक मान गुणे सौ बराबर क्या हमने बताया है, प्रतिशत त्रुटि बताया है। तो ये वैल्यू आपको पहले से ही गिवन है, तो इसके प्लेस पे हम क्या लिखेंगे टू परसेंट लिखेंगे। तो चलिए अब three into two percent write कर देते हैं, इज इक्वल टू टोटल कितना हो गया सिक्स परसेंट आपका यहाँ का आंसर हो गया। इस तरीके से ये क्या हमने निकाल दिया, आयतन में pratishattruti निकाल दिया। अब अगर आपको क्या चाहिए, पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए तो कैसे निकालेंगे। पृष्ठीय क्षेत्रफल का भी वही सेम प्रोसेस है। पहले सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, फॉर्मूले को बनाते हैं। ये आपका क्या हो, पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर ए हो तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। अब क्या हमने करना बताया है, बोथ साइड लॉग ऑपरेट करना बताया है। तो चलिए लॉग ऑपरेट करते हैं। Log A is equal to log ये हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. फिर से कांस्टेंट मल्टीप्लाई के फॉर्म में तो इस फार्मूले को यूज कर लेंगे तो हो जाएगा लॉग फोर प्लस लॉग पाई हो जाएगा प्लस लॉग आर स्क्वायर हो जाएगा। ये आपका क्या है, लॉग ए है एल एच एस साइड में। फिर से एक बार राइट कर दीजिए, log A is equal to यहाँ हो गया log four plus log pi plus यहाँ देखिए पावर टू है वो मल्टीप्लाई में आ जाएगा, हो जाएगा लॉग आर. अब यहाँ से हमने क्या बताया आपको, आंशिक अवकलन करना बताया, ठीक है। तो आंशिक अवकलन जब हम लोग करेंगे, आंशिक अवकलन करने पर आंशिक अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा डेल्टा ए अपान ए। इस तरीके से आपको राइट करना हमने बताया, जो कुछ भी रहेगा उसके साथ आप डेल्टा के साथ लिख दीजिएगा। ये कांस्टेंट इसके जगह जीरो, ये भी कांस्टेंट इसके जगह जीरो, लेकिन टू किसी वेरिएबल के साथ है तो लगा रहेगा, और डेल्टा आर बाई आर आपको इस तरीके से क्या करना है, लिख देना है। और डेल्टा ए अपान ए और इज इक्वल टू आपको मिल जाएगा टू डेल्टा आर बाई क्या चीज़, आर हो जाएगा। अब इसको परसेंटेज के फॉर्म में चेंज करने के लिए हंड्रेड से बोथ साइड मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Delta A by A into hundred is equal to two times of delta R by R into hundred is equal to, अब बात करें तो फिर से देखिए हमको कितना परसेंट, इसकी जगह पे हमको क्या लिख देना है, टू लिख देना है। देखिए हमारे पास पहले से ये डेटा है, इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, अब टू परसेंट लिखेंगे। तो two into two percent is equal to कितना हो जाएगा आंसर आपका फोर परसेंट यहाँ के लिए। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल में भी कितने परसेंट का एरर आएगा हमने आपको बताया। आपको बस करना क्या है, उस फार्मूले को लिखना है जिस फार्मूले के में वो चीज़ आता है। पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात कहा गया है तो पृष्ठीय क्षेत्रफल उस गोले के लिए आपको पता होना चाहिए कितना है, फोर पाई आर स्क्वायर है। फिर लॉग ऑपरेट करना और सिंप्लीफाई करते हुए चले जाना है, सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम बात करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और थर्ड दोनों एक दूसरे से मिलता जुलता ही है, इसलिए हम क्या ने क्या किया, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और थर्ड को एक साथ डिसाइड किया है बताने के लिए। तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, इसको क्लीन कर देते हैं। सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, उसका कैलकुलेशन करेंगे। हमारे पास जो भी इंफॉर्मेशन है उस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग यहाँ देखेंगे सबसे पहले क्या है, एक गोले की त्रिज्या दी गई है। उस गोले की त्रिज्या अगर दी गई है तो हमको क्या निकालना है, गोले के आयतन में अधिकतम pratishat truti nikalna है। देख सकते हैं यहाँ पे गोले के आयतन की फिर से नाम ली गई है, तो आयतन के लिए formula V equal to four upon three pi R cube हो जाएगा। बोथ साइड फिर हम लॉग ऑपरेट करेंगे। सेम प्रोसेस कहाँ तक आना है हमको, यहाँ तक, और फिर डेल्टा वी अपान वी का माड वैल्यू और इंटू हंड्रेड करते हैं इज इक्वल टू ये three times of delta R by R into क्या चीज़ हंड्रेड राइट कर देंगे। हमारे पास क्या क्या इंफॉर्मेशन है, हमारे पास यही एक इंफॉर्मेशन है। इसमें आप अगर देखेंगे तो डेल्टा आर की जो वैल्यू है ना वो 0.1 है, ठीक है, 0.1 सेंटीमीटर। आप ध्यान रखेंगे यही वो वैल्यू है जो ये बता रहा है कि इसमें कुछ एरर है, मतलब अधिक भी हो सकता है और कम भी हो सकता है। जैसे 5.3 कोई मेजर किया होगा ना radius, r is equal to 5.3 centimetre किसी स्फेयर के रेडियस को मेजर किया गया, तो हो सकता है उसमें 0.1 अधिक हो सकता है वो डेटा, या तो 0.1 उसमें कम हो सकता है। तो जब माइनस यूज करेंगे तो कम हो सकता है, या फिर प्लस का यूज करेंगे तो 5.3 से क्या हो सकता है, एक 0.1 अधिक हो सकता है।
यानी दोनों पॉसिबिलिटी है, अधिक का भी और कम का भी। इसीलिए एरर जो होता है वो टू टाइप्स का भी बताया जाता है, धनात्मक एरर यानी धनात्मक त्रुटि और ऋणात्मक त्रुटि। ये दोनों पॉसिबिलिटी एक साथ लिया हुआ है, इसलिए यहाँ पर दोनों को रिप्रेजेंट कर दिया गया है। तो आप यहाँ से देख के निकालना आपको आना चाहिए कि यहाँ पे 0.1 क्या है जी, आपका डेल्टा आर है और आर की वैल्यू क्या है 5.3 है। तो देखिए हमारे पास यही क्वेश्चन का फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले में सब कुछ हमको रख देना है। तो रख दीजिए delta V upon V into hundred, हमको आयतन में pratishattruti चाहिए, इतने की वैल्यू चाहिए। तो थ्री इंटू यहाँ लिखिएगा डेल्टा आर के प्लेस पे क्या लिखेंगे हम लोग, डेल्टा आर के प्लेस पे हमको मिलेगा zero point one upon five point three और इंटू क्या हो गया हंड्रेड हो गया। तो थ्री इंटू ये देखिए डेसिमल के बाद वन डिजिट, डेसिमल के बाद वन डिजिट, टेन से ऊपर नीचे आप मल्टीप्लाई कर दे तो वन अपान क्या हो जाएगा फिफ्टी थ्री इंटू हंड्रेड हो जाएगा। और ये three into hundred upon fifty three लिख सकते हैं। और जब फिफ्टी थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये one point double eight six eight करके वैल्यू आता है। और जब थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो five point six six percent आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में भी क्या था, गोले के आयतन में अधिकतम अधिकतम कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे सब कुछ वैल्यू आपको प्लस ही यूज करना है, कहीं भी आपको माइनस के फॉर्म में करके इसको चेंज नहीं करना, क्योंकि अभी ये अधिकतम की बात जो है ना इस सेकेंड क्वेश्चन में हम कंफर्म करेंगे अधिकतम या न्यूनतम की बात क्या उसमें कही गई है। पर अभी फिलहाल ये चीज़ समझ लीजिए कि जब भी अधिकतम pratishattruti की बात होगी तो आपको प्लस यानी धनात्मक से संबंधित काम करना है, ना कि कभी ऋणात्मक से संबंधित काम करना है। तो अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर कौन सा, सेकंड क्या है हमारा। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमारा कोई एक भौतिक राशि यस तीन मापित राशियों ए बी सी से निम्न प्रकार संबंधित है। निम्न प्रकार संबंधित मतलब वो जो यस है वो ए बी सी पे डिपेंड करता है। तो वो यस इज इक्वल टू क्या है, वो फार्मूला आप देख सकते हैं, S is equal to A cube B square upon क्या है, सी है। अब ये जो फार्मूला, इस फार्मूले से हमको क्या करना है, सबसे पहले परसेंटेज एरर के लिए फार्मूला बनाना है। बनाने के बाद कहीं कुछ हम क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे। देखिए इस प्रकार ये संबंधित है, यदि ए बी सी की मापों में क्रमशः एक परसेंट, दो परसेंट तथा तीन परसेंट की त्रुटियां हैं तो यस के माप में संभावित कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी या अधिकतम कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी, दोनों बात एक ही है यहाँ के लिए। तो चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, यस इज इक्वल टू जो फार्मूला है ना उसको हम राइट करेंगे A cube B square upon क्या चीज सी। ये हो गया फार्मूला जो अपने पास था। इस फार्मूले से क्या करते हैं, बोथ साइड लॉग ऑपरेट करते हैं। तो लिखा जाए लॉग लेने पर, चलिए लिख दिया हमने, लॉग इस्तेमाल करते हैं, ये हो जाएगा log S is equal to log A cube B square upon C.
अब यहाँ पे देखा जाए तो लाग यम बाई एन वाला फार्मूला ऑपरेट हो रहा है, ये वाला फार्मूला लग रहा है, तो इसको इस फार्मूले पे ओपन कर दीजिए। तो लिखेंगे log S is equal to log A cube B square minus log C हो गया। अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ मल्टीप्लाई के फॉर्म में है, तो मल्टीप्लाई के लिए ये फार्मूला अप्लीकेबल है, उस फार्मूले से राइट कर दीजिए। हो गया log A cube plus log B square is minus log C. आपका एल एच एस में क्या है, लॉग एस है। फिर क्या करते हैं, जो पावर होता है वो मल्टीप्लाई में आ जाता है, आप ये जानते होंगे। Log A plus two log B हो जाएगा माइनस लॉग सी हो जाएगा, और ये क्या है आपका log S is equal to. इसके बाद क्या करना मैंने बताया, आंशिक अवकलन कर देते हैं हम लोग। चलिए आंशिक अवकलन कर देते हैं। आंशिक अवकलन यहाँ भी किया जाएगा, जहाँ कहीं भी फार्मूला मिलेगा आपको और वो परसेंटेज के लिए फार्मूले में चेंज करना रह-, रहेगा, आपको क्या करना, आंशिक अवकलन करना पड़ेगा करने पर। चलिए आंशिक अवकलन कर देंगे, ये डेल्टा एस का, या सॉरी लॉग एस का क्या हो जाएगा, डेल्टा एस बाई एस हो जाएगा। चलिए डेल्टा एस बाई एस हमने लिख दिया और यहीं पर मॉड वैल्यू भी लगा देंगे और इज इक्वल टू जब लिखिएगा थ्री टाइम्स ऑफ बनेगा ये three into delta A upon A लिख दीजिएगा और यहीं पर बाहर इन सब के साथ प्लस माइनस का सिंबल आप इस बार जनरल फॉर्म में हम लिखते चले जा रहे हैं। फिर क्या है आपका प्लस टू है, तो जब आंशिक अवकलन करेंगे तो प्लस माइनस दोनों लेकर के ही चलेंगे, तो प्लस माइनस टू क्या हो जाएगा डेल्टा बी अपान बी, और फिर आपका क्या है माइनस का, देखिए यहाँ पे माइनस है लेकिन फिर भी हम जनरल फॉर्म में क्या लेंगे, इसको प्लस माइनस ही लेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे अधिकतम और न्यूनतम दोनों की बात करेंगे जनरल फॉर्म में, बाद में हम किसकी बात करेंगे, केवल अधिकतम की बात करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम प्लस माइनस, यहाँ माइनस था लेकिन इस माइनस की जगह पे हम क्या लिखेंगे प्लस माइनस, क्योंकि इससे पहले भी आंशिक अवकलन किया गया लेकिन वहाँ पे हम डायरेक्ट पहले ही कह दिए कि अधिकतम pratishattruti हमको चाहिए। तो जब अधिकतम pratishattruti चाहिए तो हम प्लस के ही साइन को लेके चलेंगे, कभी भी माइनस को नहीं लेके चलेंगे। इसलिए यहाँ पे अगर माइनस का जनरल फॉर्म में हम लिख रहे हैं तो प्लस माइनस एक बार रिप्रेजेंट करेंगे, डेल्टा सी अपान क्या सी हो गया ये। और फिर जब अधिकतम pratishattruti की बात करेंगे, अधिकतम pratishattruti की बात की, की जाए के लिए क्या हो जाएगा, delta S by S mod value फिर into hundred is equal to, अब प्लस माइनस नहीं दिखाएंगे, केवल प्लस का ही होगा अपने पास डेटा, और ये हो जाएगा delta A upon A into hundred, ठीक, plus two delta B upon B into hundred हो जाएगा, ठीक है, और plus delta C upon C into hundred हो जाएगा।
अब इसके बाद से हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन, वो इन्फॉर्मेशन है क्या, यहाँ एक परसेंट किसके माप में त्रुटि है, ए के माप में, तो वो आपको पहले से ही गिवन है। अगर जो चीज़ गिवन है उसको सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, राइट कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, delta A by A into hundred, आपको ये दिया गया है कितना, वन परसेंट। फिर डेल्टा बी बाई बी की वैल्यू आपको दिया गया है कितना परसेंट, टू परसेंट। और फिर delta C by C into hundred is equal to दिया गया है कितना, थ्री परसेंट। यानी ए बी सी को जब मेजर किया गया होगा तो एक परसेंट, दो परसेंट और तीन परसेंट के इसमें क्या आया होगा, त्रुटि आया होगा। तो इसके प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, अब थ्री इंटू वन परसेंट लिखेंगे, फिर plus two into two percent लिखेंगे, फिर प्लस यहाँ पे कितना थ्री परसेंट, क्योंकि इसके साथ कोई नंबर नहीं है, तो हो जाएगा कितना थ्री परसेंट हो गया, प्लस फोर परसेंट हो गया और प्लस थ्री परसेंट हो गया। इन सबको आपको क्या करना, ऐड करना है। तो ये कितना हो जाएगा आपका four plus three seven plus three कितना टेन परसेंट आपका यहाँ का आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, सबसे पहले उस फार्मूले को कन्वर्ट करना होगा परसेंटेज एरर के फार्मूले में, और क्वेश्चन में जो कुछ भी इंफॉर्मेशन दिया गया है उस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग वैल्यूज को राइट करना है और फार्मूले में यूज करते हुए आपको क्या कर देना है, सॉल्व कर देना है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है। आप अगर चाहो इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हो, जैसे कि कोई भी एक फार्मूला हो, हम y is equal to लिख देते हो यहाँ पर a cube b square c three c power three है बाई डी पे पावर टू है। तो इसको हमको क्या करना है, परसेंटेज एरर के फॉर्म में अगर कन्वर्ट करना हो डायरेक्ट टू डायरेक्ट बिना आंशिक अवकलन किए आप कैसे करोगे, वो भी एक तरीका है। आप डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हो, ये है y, तो इसको सीधे सीधे लिखिएगा log sorry delta y upon y into hundred लिख दीजिए आप एल एच एस में, इज इक्वल टू पावर है तो उसको मल्टीप्लाई में लिख दीजिए delta A by A into क्या चीज़ हंड्रेड लिख दोगे, यहाँ तक पहुँच गए। फिर पावर टू है तो टू टाइम्स आप लिखना delta B by B into hundred लिख देना है। फिर प्लस पावर थ्री है तो three delta C by C into hundred लिख देंगे। अब देखिएगा डी स्क्वायर है, फार्मूले में यहाँ पे माइनस बनना चाहिए, लेकिन हमको अधिकतम Pratishattruti अगर चाहिए तो ज़बरदस्ती आपको प्लस यहाँ दिखाना है। तो टू डेल्टा डी बाई क्या चीज़ डी इंटू हंड्रेड हो जाएगा आपका यहाँ का फार्मूला। एक बात और बता दें, जिस राशि के ऊपर जितना ज़्यादा पावर होता है उसमें होने वाली जो एरर होती है वो उतना ही ज़्यादा हो सकती है। कैसे पता चलता है? अगर यहाँ पावर फोर है, ठीक है, देख लीजिए पावर फोर या फिर पावर फाइव हो, ए के पावर फाइव है, तो आप यहाँ देखेंगे केवल यही सी में फाइव से क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा। इसका मतलब क्या हुआ, ए यहाँ पे बी सी डी जो भी राशियाँ उन पे पावर क्या है, कम है, तो उनमें जो एरर होने वाला है इसके तुलना में कम होगा। यहाँ देखिए पाँच गुना हो जा रहा है और ये लोग दो ही, ये तीन, ये दो, इस तरीके से आप ये ध्यान रखें कि जिस भी राशि में अधिकतम पावर होता है उसमें परसेंटेज एरर का चांस क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा, यानी उसमें एरर का चांस ज़्यादा है। इसलिए जब एक्सपेरिमेंट करें तो इस बात का ध्यान रखें कि उस राशि का डेटा जब निकालें बहुत ही सावधानी पूर्वक निकालें, जिससे कि आपका यहाँ पे त्रुटि कम से कम बने। आप अधिकतम तो निकालते जैसे इन्फो आप क्या किए, लैब में गए, एक्सपेरिमेंट किए और एक्सपेरिमेंट के दौरान जो कोई भी डेटा आपको मिला उस डेटा को अगर रख करके फॉर्मूले में सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको वहाँ पे दिखाना पड़ता है कि आप कितना अधिक से अधिक एक्यूरेट वैल्यू निकाले हो। तो एक्यूरेट वैल्यू कैसे पता चलेगा, जब वहाँ पे आप परसेंटेज एरर निकालो। परसेंटेज एरर निकालते समय अगर ज़्यादा आ गया परसेंटेज एरर तो इसका मतलब आपका जो वहाँ से प्रयोग से रिजल्ट आउट हुआ है वो उतना बेहतर नहीं है। अब बताइए टेन परसेंट का भी जस्ट हमने निकाला था, टेन परसेंट एरर आया था, वो हमारे कहाँ के लिए फ़ायदेमंद था? अगर एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट ऐसा कुछ होता परसेंटेज एरर, तो उस डेटा को एक्सेप्ट करते हुए उस एक्सपेरिमेंट को बिल्कुल कंफर्म कर दिया जाता, आपका सही है डेटा। लेकिन दस दस परसेंट, पंद्रह पंद्रह परसेंट कहाँ तक बात सही होगी? इसलिए ऐसे केस में दोबारा एक्सपेरिमेंट करने को आपको कहा जा सकता है। तो सावधानी बरतनी बहुत ही ज़रूरी है। और ये भी कैसे पता चलेगा, हमने बताया जिस राशि के ऊपर ज़्यादा पावर होगा उसको उतना ही ज़्यादा सावधानी पूर्वक आपको उसका डेटा निकालना होता है। ठीक है, तो मिलते हैं इसी प्रकार के कुछ और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। लेकिन जाते जाते एक बात और आपसे कहना चाहेंगे, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और उसी के साथ साथ अपने फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।